नमस्कार दोस्तो स्वागत करता हूँ राहुल कोशिक आरकेप आपका दोस्तो Amazon के बिग बिलियन सेल में जिस जिसने पाटिसिपेड किया है जो हर दिन स्वेगी से भर भर के ओरर करते हैं उनके लिए आज का वीडियो बहुत important है क्योंकि आपको पता है कि आपके card का data खत्रे में है ये data शायद hawkers के पास पहुँच गया है और आपका email ID और personal mobile number भी hackers के पास पहुँच गया है और कभी भी आप pushing attack का शिकार हो सकते हैं कैसे हुआ ये data leak और क्या करना चाहिए आपको जानते हैं पूरा वीडियो उसके लिए enter देखिएगा और मेरे साथ बने रहीएगा दोस्तों और रावल कोशिक आर्के को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीज़ेगा दोस्तों एक जरूरी सुचना अगर आपका अभी डेमेट अकाउन नहीं खुलावा है तो angel broking जो की देश की number one full service broking है वहाँ पर जाके आपको link मिल जाएगा description में वहाँ पर जाके आप अपना डेमेट अकाउन खुलवा सकते हैं बिल्कुल मुक्त में जब भी आप online e-commerce website या full delivery app में payment करते हैं तो कैसे होता है ये payment आपका bank account से app या e-commerce website खुच जाके पैसा लेकिन नहीं आता ये काम करते हैं payment gateway जो safe and secure तरीके से आपके bank से पैसा लेके merchant website क account में जमा करते हैं ये process बहुत जादा secure होता है क्योंकि payment gateway को आप अपना bank detail या card details दोनों provide करते हैं इसी process को secure करने के लिए RBI इन्हें two stop authentication का process चालू किया था जिसके वजह से कोई भी online payment करते रग इंडिया के अंदर आपको या अपना OTP या फिर card pin entry करना होता है OTP दिया है त तो एक chance ये रहता है कि कोई hacker अगर वो detail आपके payment merchant से निकाल ले तो फिर आपका पैसा illegally चुरा सकता है जसपे ऐसा ही payment gateway है जो आपके और e-commerce के बीच में पैसा रेंदेन का matter handle करता है Amazon और Swiggy जैसे बड़े companies का transaction just pay के जरी होता है इसी just pay company ने अपना recent announcement में ये कहा है कि अगस 2020 यानि आज से 6 मेने पहले जस्पे का secure data store से किसी hacker ने लगबर 3.5 करोड में का data और customer personal data चोरा लिया है और ये announcement उन्होंने किया है 6 मेने बाद यानि January 2020 में कैसे हुआ ये चोली क्या अब आप क्या करने वाले है कैसे हुआ ये data theft जस्पे की website में जाएंगे तो आपको दिखेग है AWS का means Amazon Web Services जो इनके technological functionally का मेन पार्ट है AWS access की एक ऐसा चाबी है जिसके जड़ी है इनके data center को access किया जा सकता है data center वो जगह है जहां आपका और मेरा पूरा देश का data save रहता है इसको आप लाखो करोडों hard disk का एक unique storage place कह सकते हैं Amazon Web Services access keys सिर्फ companies के employee के पास होता है लेकिन ऐसा एक unrecycle यानि जो पुराना access है मतलब जो या तो कपनियां कोई employee का access किया किसी ने hack किया था या तो उसी employee को इसमें कुछ role था ऐसे एक access की के जरी 18 अगस 2020 के असपास कुछ unauthorized activity हुए जिसमें लगबग 35 करोड मास card data and personal information जैसे mobile number email ID इसको चुराया गया है जस्पे का ही कहना है कि उनको जैसे इसके बारे में पता चलता है या attack रोग दिया गया मास card data में सिर्फ 4-8 number ही है credit है debit card का और pin related data उसमें store नहीं होता है इसलिए जस्पे कहना है यह data breach से consumer को patient का कोई खतरा नहीं है लेकिन ऐसी बाते companies को हमेशा ही करती रहती है क्योंकि अगर खतरा सच में ना हो data एक international format है जिसमें सिर्फ 4-8 number ही दिखते है इस data में कोई pin नहीं रहता है नहीं इसमें पूरा card दिखता है इसलिए अगर सिर्फ must card data चोली हुआ है तो directly thread नहीं है लेकिन hackers ने अगर back calculation client का name के साथ में back check किया पूरा data का तो वो card का full digit 16 digit जान सकते हैं फिर भी successful transaction के लिए उनक इमेल आइडीज भी चुराए है यानि hackers इस तरीके से pushing attempt करने की कोशिश कर सकते हैं आपको call या email के जर्ये लगाने की कोशिश की जा सकती है अब जस्पे ने effect consumer की नाम नहीं पता है अगर वो बता दिये जाए तो वो बाहर consumer को साफधान रह सकते हैं जस्पे का यह कहना है कि data breeze से कोई effect नहीं होगा लेकिन क्या यह risk हम उठा सकते हैं अगर की risk है अगर risk है ही नहीं तो बीच में 6 मेने बाद कोई दरावनी बात आकर क्यों बताएगा वो भी जस्पे को ही क्यों पिलाल hackers ने एक sample data dump किया है डर्कनेट में डर्कनेट वो जगह है जहां आप Google search के जर्ये नहीं पहुंच सकते मगर यहां पर बहुत सारे illegal activities होती है क्योंकि यह anonymous browsing को support करता है hackers ने पूरा data देने के बदले 8000 डॉलर में bitcoin मांगे थे expert कई मानना है कि hackers शायर इस data से phishing attempt जरूर करेंगे या फिर दूसरा बहुत बढ़ा risk है international merchant से online transaction में pin या OTP नहीं चाहिए याने card नमर और cvb रहें तो कोई भी आपके card से कुछ भी खरी सकता है तो फिलाल users के लिए best option यहीं होगा कि वह अपना credit debit card के internet users को बंद कर दे यह आप net banking या phone pay banking या messaging के जड़ी भी कर सकते हैं सेफ रहना हमारी जिम्मेदारी क्योंकि company अपना profit देखेगी उस चकर में कुछ data और पैसा इधर उदर हुआ तो उसका कुछ फरक पढ़ने वाला लेकिन हमें बहुत फरक पढ़ चकता है तो दोस्तों उम्हेर करता हूं यह informatic video आपके बहुत-बहुत काम आया होगा वीडियो को शेयर कीजिए दोस्तों और बहुत जाले शेयर कीजिए राउल कोशिक आरके को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों धन्यवाद